हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारूं कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F05 Android मोईल फोन में आप अपने मोईल फोन में कैमरे के वाटरमाग को चेंज कैसे कर सकते हैं आज के इस वीडियो में मैं आपको डीटेल में जानकारी देने वालों तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर ले दे हैं देखे इसके लिए आपको सबसे पहले तो मोईल फोन का कैमरा ओपन कर लेना है camera में अब आपको नीचे पहले तो फोटो का section आपको select कर लिना है यहाँ पर सबसे उपर आपको यह setting का जो icon है इसे select करना है इस page में आपको नीचे watermark का यह option है watermark के name के उपर यह आपको tap करने है अब इस watermark के page में सबसे उपर ये off के सामने अले बटन को पहले चालू करना है तो आपको नीचे ये model name का option दिखाई देने लगता है model name के सामने जो edit का option है add it पे select करना है अब यहाँ पर देखे page आगा ना इस page में आपको जो भी watermark पहले का डला हुआ है उसे cut कर देना है cut करने के बाद एक नया watermark आपको यहाँ पे लिख देना है यानि कि आप अपने नाम लिख सकते है जो कुछ लिखना आप लिख सकते है ठीक है इसके बाद आपको save का button है save पे select कर देना है तो इस तरीके से आपके camera का watermark change हो जाता है इसके बाद आप अपने camera से photo capture करेंगे तो आपके photo के उपर वही watermark दिखाई देगा जो आपने change किया है ठीक है